यूपी पंचायत चुनाव के नतीजे जहां बीजेपी को जटका देने वाले हैं, वहीं समाजवादी पार्टी समेत अन्य दल जीत से गदगद नज़रा रहे हैं। कि नतीजों के आधार पर राजनितिक दल भविश्य के आंकलन में जुट गए हैं। दूसरी ओर कहा जा रहा है कि योगी आधित्यनाथ की अगुवाई वाली बीजेपी सरकार को कोविड-19 संकट से निपटने में विफलता के चलते नुकसान जहिलना पड़ा है। योपी पंचाया चुनाव में सबसे जादा अगर किसी पार्टी ने चौकाया तो वो भीम आर्मी प्रमुक चंदरशेखर की पार्टी आजाद समाज पार्टी है। उनकी पार्टी ने वेस्टरन यूपी के जिलों में आमद दर्च कराते हुए बीएसपी के गड़ में जबरदस्त सेंद लगाई है। मुजफर नगर और अबिज नौर जिले के नतीजे इसकी गवाही दे रहे हैं। विधानसभा चुनाव के लिए पश्चमी यूपी को काफी एहम माना जाता रहा है। बस्पा सुप्रीमो मायावती पश्चमी यूपी से ही हैं। और आजाद समाज पार्टी के चंदरशेकर भी वही के हैं। पश्चमी यूपी ने जबजब सात दिया मायावती सत्ता में आई है। पश्चाय चुनाव में आजाद समाज पार्टी ने जिस तरह से आमद दर्च कराई है। उससे ये कहा जा सकता है कि पश्चमी यूपी में उसकी जणे मजबूत हो रही है। चंद्र शेखर पहले ही 2022 के विधानसभा चुनाव में पूरी ताकत के साथ उतरने का एलान कर चुके हैं इसी वज़े से विधानसभा उप्चुनाव के बाद उन्होंने UP पंचायर चुनाव में पूरी ताकत के साथ प्रत्याशी मैदान में उतारे थे BSP के वोट बैंक में आजाद समाज पार्टी ने सीधे से इंद्मारी की है अब देखने वाली बात ये होगी कि आगामे विधानसभा चुनाव में आजाद समाज पार्टी कैसा प्रदर्शन करती है